टेंथ क्लास स्टार्ट करते हैं mathematics chapter number five from NCERT AP means arithmetic progression. ये सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में बेसिक और फर्स्ट एक्सरसाइज मैंने कंप्लीट करा दी थी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं सेकंड exercise मीन्स 5.2। तो 5.2 का जो टॉपिक होगा यहाँ पे जो हम लोग पूरी एक्सरसाइज में चलाएंगे उसका नाम है nth term of an AP. तो यहाँ पे हम किसी भी एपी का nth term मीन्स एक पर्टिकुलर फिक्स टर्म कोई पूछा जाएगा वो मुझे यहाँ पे निकालना होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इसके बारे में। तो टॉपिक जो हम लोग का है आज का nth term of an AP. तो क्या फॉर्मूला होता है इसका? A N is equal to A plus N minus one into D. फिर से रिपीट करता हूँ, A N is equal to A plus N minus one into D, जहाँ पे ए जो होगा फर्स्ट टर्म होगा, डी जो होगा कॉमन डिफरेंस होगा। चलिए इसको थोड़ा डिटेल में बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक मैं यहाँ पे ए पी लिख रहा हूँ टू फोर सिक्स एट टेन, आगे क्या लगा दिया डैश डैश। तो इसका मतलब ये है कि डैश डैश के आगे बहुत से टर्म्स इसमें आने वाले हैं, बहुत हो सकते हैं। लेकिन स्पेशली अगर यहाँ पे मैं पूछूं आपसे कि कितने अभी आपको टर्म दिख रहे हैं, तो आप बोलोगे यहाँ पे सिर्फ मुझे फाइव टर्म दिख रहे हैं, पहला ये, दूसरा ये, तीसरा, चौथा, पांचवा टर्म दे रखा है। लेकिन स्पेशली मैं अगर पूछूं आपसे कि फाइंड थर्टींथ टर्म, मतलब थर्टींथ टर्म आपसे अगर मैं पूछूं इस एपी का, मीन्स इसके आगे जो होगा पांच टर्म दे रखे, थर्टींथ नंबर पे कौन सी वैल्यू आएगी, तो डायरेक्टली आप बताना चाहेंगे तो लिखना पड़ेगा, लेकिन बहुत टाइम लगेगा। तो इसके लिए ये फॉर्मूला अप्लाई किया जाता है जहाँ पे स्पेशली कोई एक आगे का टर्म पूछा जाता है तो वहाँ पे निकाला जा सकता है। चलिए एक मैं निकाल के दिखाता हूँ कैसे इसको लगाना होगा क्वेश्चन, फिर एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे अगर आपको थर्टीन टर्म निकालना है तो ये जो थर्टीन होता है ये होती है वैल्यू ऑफ एन, मीन्स मुझे एन जो है थर्टीन टेक करना है और मुझे जो है ए थर्टीन निकालना है। तो उसके लिए फॉर्मूला कौन सा यूज़ करेंगे, A N is equal to A plus N minus one into D, और जहाँ पे आप थर्टीन वहाँ पे एन की जगह पे पुट कर देंगे और उसके बाद जो जो वैल्यू पता होंगी वो भी डालेंगे। मीन्स ए कितना यहाँ पे टू है वो पुट कर देंगे, ये ट्वेल्व आ गया। डी मीन्स इनका कॉमन डिफरेंस, इसका फॉर्मूला बता चुका हूँ मैं, A two minus A one means second term में से फर्स्ट टर्म घटाने पे हमारा डी आ जाता है, डी मीन्स कॉमन डिफरेंस। तो ये मैं टू पुट कर दिया, तो ये आपका हो गया ट्वेंटी फोर और ये टू उसमें जुड़ने पे ट्वेंटी सिक्स हो गया। तो मीन्स आगे चल के थर्टीन टर्म पे जो वैल्यू आएगी वो क्या होगी, ट्वेंटी सिक्स होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। तो एक एक्सरसाइज जो 5.2 इसमें है, उसमें फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ दे रखा है। तो इसमें ए वैल्यू पता है, डी की है, एन की है, ए एन की। थोड़ा इजी क्वेश्चन, लेकिन अभी मैं इस क्वेश्चन में नहीं आ रहा हूँ, मैं सेकंड क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहा हूँ कि सेकंड क्वेश्चन अगर आपको आ गया तो फर्स्ट क्वेश्चन हम लगा लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चन पहले।
तो यहाँ मैंने सेकंड क्वेश्चन एक नोट कर लिया है। तो सेकंड क्वेश्चन में यहाँ पे गिवन है choose the correct choice in the following. तो यहाँ पे एक एमसीक्यू क्वेश्चन दे रखा है जिसमें थर्टी टर्म मुझे एपी का फाइंड आउट करना है, वो क्या होगा मुझे बताना है। तो, तो क्लियर हो गया, मैंने बताया था अभी कि किसी पर्टिकुलर एक टर्म को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग एक ही फॉर्म लगाते हैं, वो ए एन का होता है। तो A N is equal to जो होता है A plus N minus one into D. तो सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग कुछ चीज़ें निकाल लेते हैं जो यहाँ पुट करेंगे। उसमें से सबसे पहली चीज़ आती है ए, ए मीन्स होता है फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म यहाँ पे कितना है टेन। उसके बाद निकालते हैं कॉमन डिफरेंस, और कॉमन डिफरेंस कैसे निकालते हैं, सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म मैं माइनस करूंगा जिससे निगेटिव थ्री वैल्यू आ जाएगी। उसके बाद एन स्पेशली टर्म जो पूछा जा रहा है कौन सा थर्टी टर्म है, तो मीन्स हम आज थर्टी ले लेंगे। तो चलिए ठीक है, पुट करते हैं वैल्यू यहाँ पे ए थर्टी और ए कितना यहाँ पे है टेन है और एन कितना है थर्टी है और डी कितना है माइनस थ्री है। कैलकुलेट कर लेते हैं तो टेन ये कितनी आ गई वैल्यू आपकी twenty nine into minus three, और कैलकुलेट कर लेते हैं, इसकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो कितना आ गया ट्वेंटी सेवन, टू गया सिक्स एट, और माइनस करने में कितना आ जाएगा seventy seven with negative sign. तो देखिए किससे मैच हो रहा है, इस D is a right answer, वो C is a right answer, तो सी से मैच हो गया। तो ये सिंपल क्वेश्चन था, इस तरह से क्वेश्चन लगाए जाएंगे, स्पेशली जो टर्म बोला जाएगा वो हम लोग फाइंड कर लेंगे। साथ में एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, ये जो फॉर्मूला होता है A N is equal to, इसको एक और नाम भी बोला जाता है, इसको जनरल टर्म भी बोला जाता है। किसी क्वेश्चन में अगर आपसे बोला जाता है स्पेशली कि find out the general term, जैसे ये सीरीज है, अगर इसका स्पेशली बोला जाता है कि find out the general term, इसका मतलब ये है कि हम लोग एंथ टर्म में आंसर निकाल के छोड़ देंगे। एंथ टर्म मीन्स ए डालेंगे, डी डालेंगे, लेकिन एन की वैल्यू नहीं डालेंगे, वो आंसर जो होगा हमारा जनरल टर्म होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो स्टार्ट करते हैं थर्ड क्वेश्चन, काफ़ी इजी है, देखिएगा इसके कई पार्ट्स में दो पार्ट अभी यहाँ पे नोट कर लिए हैं। इन दी फॉलोइंग एपीज, ये एपीज गिवन है, the find a missing term in the box. तो यहाँ पे जो बॉक्सेस बने, इन मिसिंग नंबर मुझे फाइंड आउट करने हैं क्या होंगे। तो देखिए कितने इजी मेथड से बताऊंगा आपको, देखते रहिएगा। तो सबसे पहले क्या है, जितने टर्म्स दे रखे हैं सबके आप नंबरिंग कर लीजिए, मीन्स नंबर डाल लीजिए पहले, तो means first term, second term, third term. तो यानी कि आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको कौन सा टर्म फाइंड आउट करना है, आपको सेकंड टर्म फाइंड आउट करना है, तो सेकंड टर्म की वैल्यू यहाँ पे मिस है। अब जो पता है उसको टिक कर लेते हैं। ए वन मीन्स होता है फर्स्ट टर्म, जिसको ए ही से रिप्रेजेंट किया जाता है। बाकी मुझे ए थ्री पता है, आप उसको टिक कर लीजिए। ए टू निकालना है, तो किसी भी स्पेशली टर्म को मुझे निकालने के लिए आपको पता होगा कि मुझे हमेशा दो चीज़ें चाहिए होती हैं, ए एंड डी चाहिए होता है। ए तो पता है, डी नहीं पता है, तो डी निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमें आगे की वैल्यू दे रखी होगी, आगे के मीन्स आगे कोई टर्म मुझे दे रखा होगा, तो हम लोग उसी में फार्मूला उसका अप्लाई करेंगे। मीन्स एक अपना हम लोग जो है थर्ड टर्म निकालेंगे। थर्ड टर्म तो दे रखा है यहाँ ट्वेंटी सिक्स, लेकिन एक अपना जो हम थर्ड टर्म निकालते हैं, देखिए क्या होता है। तो एक थर्ड टर्म निकालने के लिए हम लोग जानते हैं a plus N minus one जो होता है ए एन फार्मूला होता है। अब इसको अप्लाई करिए और ए थर्ड टर्म अपना आप निकालिए। मीन्स यहाँ पे मैं सिर्फ ए थ्री पुट करके छोड़ दूंगा जो इतनी आ चुकी है। ये मैंने ए थर्ड टर्म मैंने खुद अपना निकाल लिया है थर्ड टर्म। इसके बाद इतना हो जाने के बाद जो यहाँ वैल्यू ए थ्री की पता है वो आप पुट कर दीजिए, और जिसकी जिसकी वैल्यू आपको पता है उसकी पुट कर दीजिए। ए की भी पता है तो आप ए बी की वैल्यू पुट कर सकते हैं। इसको अब आप क्या करना है, सिर्फ कैलकुलेट करना है और आंसर हमारा आ जाएगा। तो ये 24 बचा, ये अपॉन में 2 आया, डिवाइड कर लिया, 12 हो गया, तो कितनी वैल्यू 12 हो गई। लेकिन डी निकला, मुझे क्या निकालना था, ए टू निकालना था। देखिए ए टू कैसे निकालेंगे, तो ए टू निकालने के लिए हम इस फिर से लगाते हैं formula A N is equal to A plus, वैसे और इजी निकाल सकते हैं, डायरेक्टली निकालिए सबसे अच्छा रहेगा। सेकंड टर्म में हमेशा क्या करना होता है, फर्स्ट टर्म में डी आप जोड़ दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो ए टू कितना हो जाएगा, फर्स्ट टर्म में आप सिर्फ डी जोड़ दीजिए। पीछे पढ़ा था फर्स्ट एक्सरसाइज में शॉर्टकट, वो अप्लाई करिए, इसमें ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो 24 इज आंसर, तो यहाँ पे कितना आएगा, 24 आंसर आ जाएगा। तो इस हिसाब से फाइंड आउट हो चुका है। अब स्टार्ट करते हैं सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट में यहाँ पे दो बॉक्सेस खाली हैं, मुझे दोनों फुल करने हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे नंबरिंग कर लेते हैं, ए वन पता नहीं है, ए टू पता है, ए थ्री पता नहीं है, ए फोर पता है। तो इस बार दो वैल्यू निकालनी है। अब जो वैल्यू पता है पहले आप उनको नोट कर लीजिए, तो नोट कर लिया। इसके बाद मैंने बोला था जो भी आगे की वैल्यू दे रखी होंगी आप उसी में अपना फॉर्मूला लगाएंगे। पहले अपनी वैल्यू निकालेंगे ए टू की, तो ए टू की वैल्यू निकालते हैं। तो ए टू की वैल्यू कैसे निकालेंगे, लगाएंगे उसके लिए फॉर्मूला और उसमें टू पुट कर देंगे एन की जगह पे। तो यहाँ पे ए टू कितना आ गया, ए प्लस डी आ गया। इसके बाद ए टू की जो वैल्यू गिवन होगी वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। अब यहाँ पे ए तो पता नहीं है ना डी पता है, तो ये एक इक्वेशन बन के आ गई। कोई बात नहीं, इक्वेशन बन गई, इसको सॉल्व करेंगे। अब अपना निकालते हैं ए फोर। तो ए फोर के लिए मैं डायरेक्टली यहाँ पे फॉर्मूला पुटअप कर रहा हूँ, उसमें भी मैंने वहाँ पे एन डाल दिया है, कितना फोर इस फॉर्मूले में। ए फोर की यहाँ वैल्यू गिवन है, आप वो पुट कर दीजिए। तो ये अब आपके पास आ गई सेकेंड इक्वेशन। अब देखिए दोनों इक्वेशन जो हैं कैसी लीनियर हैं और साथ में कैसी हैं, टू वेरिएबल है। तो दो वेरिएबल की इक्वेशन को हम लोगों ने सॉल्व करना सीखा था कौन से चैप्टर में, थर्ड चैप्टर में, लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल। तो उसमें हम लोग कई मेथड जानते हैं, तो एलिमिनेशन सबसे बेस्ट, बेस्ट मेथड होता है, इसलिए दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए लगाते हैं एलिमिनेशन मेथड। तो उसके लिए दोनों इक्वेशन को अप डाउन में मैं लिख लेता हूँ। अप डाउन लिखने के बाद दोनों करेंगे सॉल्व। मैं क्या कर रहा हूँ, सॉल्विंग, तो सॉल्व करते हैं। तो इसके लिए साइन चेंज करते हैं, ये कट करते हैं, निगेटिव का टू डी, और यहाँ पे कितनी वैल्यू आ चुकी है, निगेटिव प्लस का टेन आ गया है, ठीक है, प्लस थर्टीन का साइन लगाएंगे यहाँ पे, तो डी कितना आ जाएगा, टू से टेन कैंसिल होने पे निगेटिव फाइव आ जाएगा। तो निगेटिव फाइव वैल्यू आ चुकी डी की, लेकिन मुझे निकालना है ए भी साथ में, तो ए भी निकाल लेते हैं। तो किसके लिए, किसी भी एक इक्वेशन को टेक करके वहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे किसकी, डी की जो मैंने निकाली है। तो थर्टीन प्लस फाइव कितना हो गया, एटीन हो गया। तो ए आ गया, डी आ गया। अब जो टर्म निकालना है फाइंड कर सकते हैं। देखिए फर्स्ट टर्म तो मिल ही गया एटीन, सेकेंड टर्म तो थर्टीन पता ही है, ए थ्री निकालना है। तो ए थ्री निकालने का सबसे आसान तरीका है, अगर आपको ए टू पता है, अगर आपको ए टू पता है तो आप सिर्फ डी उसमें जोड़ दीजिए, आंसर आपका आ जाएगा, वो ज़्यादा बेटर रहता है। तो कितना आ चुका है, ये आपका एट आंसर आ गया है। तो इस हिसाब से ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है।
ऐसे निकाला, अच्छा दिख नहीं रहा था, तो ये मैंने ए थ्री कैसे निकाला, A three A two plus D. Mean सीधी सी बात है, अगर नेक्स्ट टर्म निकालना है तो पीछे वाले टर्म में जो भी आपकी वैल्यू आई उसमें आप डी जोड़ दीजिए, आंसर आ जाता है। ये शॉर्टकट है, ये फर्स्ट एक्सरसाइज में लगाया था मैंने। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं फोर्थ क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन के दो पार्ट बचे हुए हैं, तीन पार्ट शायद बचे हुए हैं, वो होमवर्क में अगर डाउट हो तो बताइएगा, मैं सॉल्व करके सेंड कर दूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं फोर्थ क्वेश्चन। तो फोर्थ क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसमें दे रखा है which term of the AP, which term of the AP three eight three eight thirteen eighteen is seventy eight. Means यहाँ एक एपी दे रखी है, उसमें बताना ये है कि जो सेवेंटी एट वैल्यू है किस टर्म पे आएगी, किस टर्म पे वैल्यू 78 आएगी। मुझे यानी कि इसकी पोजीशन बतानी है कि कौन से टर्म पे 78 आना है। तो मतलब ये है कि मुझे निकालना है, एन निकालना है कि आखिर कौन से टर्म पे 78 आना है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग, लेट कर लेंगे कि ये nth टर्म पे आ रहा है, इसलिए मैं इसको ले लूँगा ए एन। तो इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो भी ए डी, पहले तो देखिए ए और डी तो चाहिए होता ही होता है, तो सबसे पहला काम ये करा करिए, ए और डी निकाल लिया करिए। ए डी निकालने के लिए क्या करते हैं हम लोग, ए तो फर्स्ट टर्म होता है, डी क्या करते हैं सेकंड में से फर्स्ट घटा देते हैं और डी भी आ गया। ये दो वैल्यू आ जाने के बाद आगे स्टार्ट किया जाता है क्वेश्चन। तो अब क्या करते हैं, ए एन पता है 78 है, तो अब लोग क्या करेंगे, हम लोग ए एन का जो फॉर्मूला जानते हैं वो अप्लाई करेंगे ताकि वहाँ से एन फाइंड आउट किया जा सके। तो A N is equal to कितना है, 78 है, आप पुट कर दीजिए। ए भी पता है तो पुट कर दीजिए, उसके बाद डी भी पता है तो आप पुट कर दीजिए। तो ये वैल्यू आ चुकी है, इसको आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं तो फाइव एन माइनस फाइव, इसको और कैलकुलेट कर लेते हैं तो ये कितना आ जाएगा, निगेटिव टू आ जाएगा, प्लस फाइव एन आ जाएगा। इसको उधर ट्रांसफर कर देते हैं, सिंपल सी बात है, क्वेश्चन मुझे सिर्फ सॉल्व करनी है और आंसर आ जाएगा। ये एट्टी हुआ, फाइव इधर था उधर पहुंचा दिए, डिवाइड पहुंचा, कैंसिल आउट करते हैं, कितना आ जाएगा, फाइव वन फाइव और फाइव सिक्स थर्टी। तो ये चीज़ हमारी आ चुकी है, एन सिक्सटीन आ चुका है। इसका मतलब ये है कि जो 78 वैल्यू है वो उस एपी में 16 टर्म पे आएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब मैं क्वेश्चन को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फाइव काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, काफ़ी इसका यूज़ है आगे क्वेश्चंस में, इसलिए ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले इसमें दिया क्या है, find the number of the terms in AP. क्या निकाल लें, नंबर ऑफ टर्म्स निकाल लें। तो एपी क्या दे रखी है, seven thirteen nineteen dash dash dash, फिर आखिरी टर्म यहाँ पे दो सौ पाँच है, टू हंड्रेड फाइव। तो नंबर ऑफ टर्म्स निकालना है, मीन्स ये आपकी फाइनाइट सीरीज है, मीन्स एक लास्ट का टर्म मुझे पता है। अब करना क्या है, नंबर ऑफ टर्म्स यानी शुरू सात से हुआ, ख़त्म दो सौ पाँच पे हुआ, तो बताना ये है कि बीच कितने टोटल टर्म्स हैं।
तो उसके लिए तरीका ये है कि जो लास्ट टर्म आपका है ये जिस पोजीशन पे आएगा उतने टर्म्स होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल क्लास में आपके अगर मैं जाऊं और पूछूं कि क्लास में सबसे आखिर लास्ट रोल नंबर किसका है, वो लड़का खड़ा हो जाए, वो खड़ा हो जाएगा। मैं पूछूं उससे कि आपका रोल नंबर कितना है, वो बोले 50 है। इसका मतलब ये है कि क्लास में बच्चे कितने हैं, 50 हैं। उसी तरह से यहाँ करेंगे, हम लोग जाएंगे लास्ट वाले नंबर के पास, उसे पूछेंगे कि तुम्हारा रोल नंबर कितना है। वो अभी तो बोलेगा कि मेरा रोल नंबर कितना है, एन है, लेकिन जब एन फाइंड आउट कर लेंगे वही टोटल ऑफ द टर्म्स वो इन एपी हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या लिखते हैं, फर्स्ट टर्म लिखते हैं, उसके बाद निकालते हैं इसका कॉमन डिफरेंस। तो कितना आ गया, 6 आ गया। अब ये जो वैल्यू हमारे पास है इसको मैं लेट कर लिया है कि ये कौन सी वैल्यू है, लास्ट टर्म की वैल्यू है। तो लास्ट टर्म को क्या माना जाता है, ए एन लिखा जाता है। तो ए एन का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। तो ए एन कितना दे रखा है, 205, पुट कर दीजिए। ए भी पता है तो पुट कर दीजिए, और इसके बाद डी पता है पुट कर दीजिए। अब करना है कि सिर्फ सॉल्व करना है और आंसर हमारा आ जाएगा। तो ये कितना आ गया, वन प्लस सिक्स एन। उसके बाद मैं 1 इधर ट्रांसफर करता हूँ, यहाँ 5 चल रहा था, यहाँ सिक्स एक्स आना आ गया, ये 204 आ गया, सिक्स एन आ गया। तो एन इज इक्वल टू कितना आ गया, सिंपल सी बात है, अपॉन में आ जाएगा। कैंसिल आउट करते हैं, थ्री आ गया, तो इसके बाद 2 बचा, सिक्स ओ कितना 4 था, तो कितना 34 आ गया। तो 34 एन की वैल्यू आ चुकी है, यानी number of terms in AP कितना आया है, 34 आया। तो इस तरह से क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। देखिए कॉपी पेन रखिए साथ में, लिखते रहिए, जो होमवर्क दें लगाते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 6, फिफ्थ का सेकंड पार्ट होमवर्क में लगाएगा, लगन लगना चाहिए, लग जाएगा, सेम वैसे ही जैसे फर्स्ट पार्ट था। Check whether the negative 150 is a term of the AP. तो क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि जो वैल्यू यहाँ दे रखी है निगेटिव 150, इस एपी के आगे कभी आएगी या नहीं आएगी, ये मुझे चेक करना है। तो कैसे चेक करेंगे, उसके लिए हम लोग ये करेंगे, हम लोग पहले इसको लेट कर लेंगे कि ये सीरीज में किसी एक पार्टिकुलर नंबर पे आ रहा है, मैंने वो पोजीशन मान ली, एन मान ली, यानी एन टर्म पे ये वैल्यू आ रही है। अब एन टर्म पे जो है 150 तो मान लिया गया है। अब निकालते हैं एन निकालते हैं। तो एन निकालने के लिए लगाते हैं इसमें फॉर्मूला। उसके लिए पहले क्या करेंगे, ए निकालते हैं, डी निकालते हैं, और ये सब चीज़ें आपको पता है, ये सब चीज़ें आ चुकी हैं। यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, ए पुट कर दीजिए, एन तो निकालना है, ये हो गया। इतना हो जाने के बाद क्या करते हैं, थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। मीन्स यहाँ ब्रैकेट मैंने ओपन कर लिया, निगेटिव हो गया, पॉजिटिव हो गया, तो वैल्यू कितनी आ गई, ये तो प्लस हो गया, 14 इधर ले आते हैं, उसके तो ऐड हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 4 हो गया, 6 हो गया, 1 हो गया।
चलिए ये तो निगेटिव निगेटिव कट गया, n is equal to one sixty four upon three आ गया। तो ये वैल्यू आ चुकी है, देखते हैं और डिवाइड कर लेते हैं। डिवाइड कितना हो जाएगा, फाइव ज़ा गया, बचा वन बचा, फिर कितना आ गया आपका थ्री ज़ा गया, वो फोर ज़ा हो गया, ट्वेल्व हो गया, फिर बचा आपका वन बचा थ्री ज़ा। तो वैल्यू जो आ रही है fifty four point three something आ रही है। एन जो आ गया हमारा पॉइंट्स में आया। आप पहले ये बताइए किसी में किस, किसी बच्चे का क्लास में रोल नंबर कहीं पॉइंट्स में हो सकता है कि वो एक पोजीशन है तो पोजीशन पॉइंट में हो नहीं सकती। इसी तरह से टर्म्स भी हमारा कहीं पॉइंट में नहीं हो सकता, एन की वैल्यू भी कभी हमारी पॉइंट्स में नहीं हो सकती। तो यानी कि एन जो हमारे पास आया है पॉइंट में आया है, इसका मतलब ये है कि ये जो वैल्यू है ये एपी में कभी नहीं आएगी। तो इसलिए जो है हम लोग याद रखिएगा, जब भी एन हमारा इंटीजर नहीं आता है या फिर निगेटिव आता है या पॉइंट्स में आता है तो इसका मतलब ये है कि वो टर्म एपी में लाई नहीं करेगा, इंटीजर आना चाहिए। तो इसलिए क्या करेंगे, no negative 150 not a term in AP. तो इस हिसाब से क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। जो क्वेश्चन यहाँ पे मैंने मिस किए हैं, मिस आपको लगाने के लिए दिए हैं, वो लगाइएगा और सेंड करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।